हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार मैथ्स वाटिका में। दोस्तों, मैं हूं रुपेश यादव और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे रीजनिंग का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डाइस यानी कि पासा। इससे पहले भी हमने इस तरह के वीडियोस को अपलोड किया है, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ प्ले स्टोर से मैथ्स वाटिका एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप हमारे साथ पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आपको तीन सौ पचास रुपये में कंप्लीट मैथमेटिक्स और 350 में कंप्लीट रीजनिंग कराया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। देखिए, अगर हम बात करें डाइस यानी कि पासा का, तो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है लूडो, जिसको आप सब लोगों ने, हम सब लोगों ने कभी ना कभी ज़रूर खेला होगा। अगर हम उस लूडो की बात करें तो उसमें कुल मिला के छः सतह होता था, जिसके ऊपर एक से लेकर के छः तक का अंक अंकित होता है। लेकिन जब भी हम उस लूडो का फिगर बनाएंगे, पासे का फिगर बनाएंगे, तो हमें एक साथ केवल तीन ही सतह दिखाई देगा, बाकी का तीन सतह छिपा हुआ होगा। और हमें इस पूरे टॉपिक के अंदर इन्हीं छिपी हुई सतहों के बारे में पता लगाना होता है। जैसे देखिए, यहाँ पे हमें छः दिख रहा है, तो छः ऊपर है, तो नीचे वाला जो नंबर है वो हमें दिखाई नहीं दे रहा है। छः के विपरीत में यानी छः के सामने वाला नंबर हमें नहीं दिख रहा है। उसी प्रकार से तीन दिख रहा है, तो तीन के विपरीत में अपोजिट सरफेस पर जो नंबर होगा वह हमें दिखाई यहाँ पे नहीं दे रहा है। ठीक उसी प्रकार से चार हमें दिख रहा है, तो चार के विपरीत में जो संख्या है वह हमें यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। तो हमें क्या करना है इस पूरे टॉपिक में, इन्हीं छिपी हुई सतहों के बारे में पता लगाना है और डाइस के सारे टाइप आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। बस क्लास के अंत तक आप बने रहें। आइए अब बढ़ते हैं आगे। अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं डाइस के प्रकार। जैसे अगर हम बात करें डाइस का यानी कि पासे का, तो दो तरीके का पासा आपको मिलना है। एक तो हो गया आपका नॉर्मल डाइस, जिसको हम लोग हिंदी में सामान्य पासा बोलते हैं, और दूसरा है आपका स्टैंडर्ड डाइस, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, मानक पासा बोलेंगे। अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है गौर से समझिएगा। देखिए, अगर हम बात करें नॉर्मल डाइस का, तो नॉर्मल डाइस हम लोग उसको बोलेंगे, फिगर से पहचान यह होगा कि जिस डाइस के जिस पासे के किन्हीं दो पड़ोसी सतह का योग सात होगा वह आपका कहलाएगा नॉर्मल डाइस। यानी आसपास के नंबर को जोड़ने पर अगर सात आ गया तो वह आपका क्या होगा, वह आपका होगा नॉर्मल डाइस यानी कि सामान्य पासा। जैसे देखिए तीन और चार जोड़िए कितना हो रहा है, सात हो रहा है। आसपास का कोई भी सतह जोड़ने पर अगर सात आ रहा है, दिख रहा है यहाँ पे सात, तो वह क्या होगा, सामान्य पासा होगा। लेकिन अगर किसी डाइस के पड़ोसी सतह का योग सात नहीं है, किन्हीं दो नंबर को जोड़ने पे सात नहीं आया, वैसे केस में वह क्या होगा आपका, वह आपका मानक पासा हो जाएगा। तो मुख्य रूप से हमें इसको पढ़ना है, नॉर्मल डाइस को मुख्य रूप से पढ़ना है, ठीक है। चलिए तो मानक पासा हम लोग किसको बोलेंगे? जिसमें सात हमें नहीं दिखेगा, पड़ोसी सतह को जोड़ने पर सात नहीं आएगा, वह आपका क्या हो जाएगा? सात नहीं आने पर यह क्या होगा? यह आपका मानक पासा होगा। लेकिन अगर सात आ गया तो वह क्या होगा? सात अगर आ गया तो वह आपका सामान्य पासा पासा होगा, यानी कि नॉर्मल डाइस होगा। अब आगे देखिए, अगर हम बात करें स्टैंडर्ड डाइस का, इसका देख लीजिए, इसका आंसर आपका फिक्स होता है, यहीं पे आपका स्टैंडर्ड डाइस समाप्त हो जाएगा। स्टैंडर्ड डाइस के पड़ोसी सतह का योग सात नहीं होता है। पड़ोसी सतह का योग सात इसलिए नहीं होता है क्योंकि कोई भी जो स्टैंडर्ड डाइस होता है उसके अपोजिट सरफेस यानी विपरीत सतह का योग सात होता है। जैसे देखिए, एक के सामने कौन सा नंबर होगा, तो एक के सामने एक में क्या जोड़ेंगे तो सात आएगा, छः। तो एक के सामने जो नंबर होगा वह पक्का क्या होगा? पक्का आपका छः होगा। किसमें? स्टैंडर्ड डाइस में। स्टैंडर्ड डाइस के जो आंसर होते हैं वो आपके फिक्स होते हैं, आंसर आपको निकालने का जरूरत नहीं पड़ता है। एक के सामने छः हो जाएगा और छः के सामने क्या होगा? एक होगा, यह फिक्स होता है। उसी प्रकार से अगर हम बात करें दो का, तो दो के सामने क्या होगा? दो के सामने आपका पाँच हो जाएगा और पाँच के सामने दो हो जाएगा, दो और पाँच सात। ठीक उसी प्रकार से तीन के सामने क्या नंबर होगा? तीन के सामने चार होगा और चार के सामने तीन होगा। यानी अगर बात स्टैंडर्ड डाइस की की जाए तो चार के सामने तीन हो जाएगा, पाँच के सामने दो हो जाएगा और एक के सामने क्या हो जाएगा? छः हो जाएगा। और जो आपका लूडो है वही एग्जाम्पल है स्टैंडर्ड डाइस का, आप जरूर उसको देखिएगा। एक के सामने आपको छः मिलेगा, यानी कि विपरीत सतह का योग उसमें क्या होता है? सात होता है। नॉर्मल में पड़ोसी का योग सात होता है और स्टैंडर्ड में क्या होता है? विपरीत सतह का योग सात होता है। ठीक है, चलिए, तो क्वेश्चन कभी भी स्टैंडर्ड डाइस से पूछे जाएंगे तो आप बहुत ही आसानी से आंसर दे सकते हैं। तीन के सामने चार, पाँच के सामने दो, छः के सामने एक। ठीक है, चलिए अब हम लोग चलते हैं नॉर्मल डाइस में और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं जिसको हम लोग बारी बारी से यहाँ पे देखेंगे। देखिएगा यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। ठीक है, क्वेश्चन के माध्यम से ही सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल भी आपको टेंशन यहाँ पे नहीं लेना है। आइए क्वेश्चन के भाषा को पहले अच्छी तरह से पढ़ते हैं। बोला क्या है कि एक ही पासे की दो भिन्न भिन्न स्थितियां दर्शाई गई हैं, मतलब एक ही पासा का यह दो स्थिति है। पहला बार जब जब फेंका गया तो यह तीनों नंबर दिखा, दूसरा बार जब इसी को फेंका गया तो यह तीनों नंबर हमें दिखा है। क्या बोला है? एक ही पासे की दो भिन्न भिन्न स्थिति है। आगे देखिए, यदि संख्या एक नीचे हो यानी निचले फलक पर हो तो शीर्ष वाले फलक पे कौन सी संख्या होगी? अगर नीचे में एक है तो ऊपर में क्या होगा, यानी एक के विपरीत वाले नंबर को हमें यहाँ पे बताना है। क्या इस क्वेश्चन में हमें बताना है? हमें इस क्वेश्चन में यह बताना है कि एक के सामने एक के विपरीत कौन सा नंबर होगा। अब कैसे क्वेश्चन को सोल्व करेंगे, गौर से देखिएगा। हम क्या करेंगे कि हम इस दोनों डाइस में चेक करेंगे कि क्या इस दोनों डाइस में कोई भी नंबर कॉमन है। चेक करिए जरा सा, दो पाँच छः एक तीन छः, देखिए दोनों में छः कॉमन है, छः यहाँ भी है और छः यहाँ भी है। इस दोनों में क्या कॉमन है? छः कॉमन है।
अब क्या करना है, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, चाहे तो क्वेश्चन आपका दो फिगर का हो या तीन फिगर का हो या चार फिगर का हो, सबके लिए यही अप्रोच हम लोग अपनाएंगे और हर टाइप का क्वेश्चन आगे आपका आने वाला है। तो इसको आप ध्यान से समझिएगा। इस दोनों में कॉमन क्या है, छः है। तो अब आपको क्या करना है कि इस डाइस के सभी नंबर को आपको लिखना है क्लॉकवाइज में। कहाँ से शुरू करना है, कॉमन टर्म से। तो कॉमन नंबर क्या है, छः, तो सबसे पहले लिखिए छः, और छः के बाद इसके सभी नंबर को कैसे लिखना है, क्लॉकवाइज में। क्लॉकवाइज का मतलब घड़ी के दिशा में। घड़ी कैसे चलती है, इस तरीके से। तो इस, इस रोटेशन को हम लोग क्या बोलेंगे, क्लॉकवाइज, और इसको क्या बोलते हैं, एंटी क्लॉकवाइज। तो आपको कैसे लिखना है, कॉमन नंबर से क्लॉकवाइज में लिखना है। तो कॉमन नंबर क्या है, कॉमन नंबर दोनों में छः है, तो छः से अगर हम क्लॉकवाइज में लिखेंगे तो छः के बाद दो, दो के बाद क्या आएगा, पाँच। तो छः के बाद दो, दो के बाद पाँच आया। जो काम आप इस डाइस के साथ किए हैं वही काम इसके साथ भी करिए। कॉमन नंबर से सभी नंबर को क्लॉकवाइज में, तो छः के बाद एक, एक के बाद तीन, तो छः के बाद क्या लिखेंगे, एक, और एक के बाद लिखेंगे तीन। बस क्वेश्चन आपका सोल्व हो गया। अब यहाँ पे जो नंबर ऊपर नीचे दिख रहा है वही एक दूसरे के अपोजिट में होगा, वही एक दूसरे के सामने विपरीत होगा। पाँच के सामने क्या होगा नंबर, तीन, और तीन के सामने पाँच। दो के सामने क्या नंबर होगा, एक, और एक के सामने क्या होगा, दो। उसी प्रकार से छः के सामने क्या होगा, तो छः के सामने छः नहीं होगा, कोई दो नंबर एक साथ नहीं आएगा। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि हमें कौन-कौन से नंबर यहाँ दिख रहे हैं, तो दो है, एक है, तीन है, पाँच है। कौन सा नंबर है जो दिखाई नहीं दे रहा है, चार। इसका मतलब कि छः के अपोजिट में वही चार होगा। छः के अपोजिट में छः नहीं होगा, वह नंबर होगा जो यहाँ पे हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो एक से छः तक में कौन सा नंबर है जो नहीं दिख रहा है, चार, यानी छः के अपोजिट में चार और चार के अपोजिट में यहाँ पे हो जाएगा छः। हमारा क्वेश्चन क्या था, एक नीचे तो ऊपर कौन, यानी एक के विपरीत में क्या होगा, तो एक के विपरीत में देख लीजिए कौन सा नंबर आया है, दो, यानी आंसर हमारा इस क्वेश्चन का हो जाएगा विकल्प डी। बहुत ही आसानी से आप अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। अच्छा, इस बार क्या था, इस दोनों डाइस में एक नंबर आपका कॉमन था, वह कॉमन नंबर क्या है, छः था। तो हमने क्या किया, कॉमन नंबर से सभी नंबर को लिखना है क्लॉकवाइज में। जो काम आप पहले पासे के लिए किए हैं वही काम आपको दूसरे पासे के लिए भी करना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दो। यहाँ देखिए नंबर दो क्वेश्चन, फिर से वही चीज़ है, एक ही पासे की दो भिन्न स्थितियां दर्शाई गई हैं, संख्या एक के विपरीत फलक पर। किसके विपरीत फलक पर हमें देखना है, एक के विपरीत फलक पर कौन सा नंबर होगा। आप देखिए कि इस दोनों पासे में क्या कोई नंबर कॉमन है, दोनों पासे में। तो देखिए छः यहाँ भी है, छः यहाँ भी है, इसके अलावा चार भी है, चार भी है। गौर से देखिएगा, क्या है इस बार? दो दो नंबर कॉमन है, छः चार यहाँ भी है और छः चार यहाँ भी है। तो जब दो दो नंबर कॉमन हो तो क्वेश्चन आपके लिए और ज़्यादा आसान होगा। जब एक नंबर कॉमन था फिर हम लोगों ने क्या किया, जब एक नंबर कॉमन होगा तो कॉमन नंबर से सभी नंबर को क्लॉकवाइज में लिखेंगे। लेकिन जब दो दो नंबर कॉमन होगा उस केस में क्या करना है कि उस कॉमन वाले को हटाइए। तो बचा क्या इसमें? तीन, और इसमें क्या बचा? एक। यही एक दोनों एक दूसरे के विपरीत में होगा। तीन के विपरीत में एक होगा और एक के विपरीत में क्या होगा? तीन होगा। यहाँ पे पूछा गया था एक के विपरीत में क्या होगा, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हमारा तीन हो जाएगा। तो जब पासे की केवल दो ही स्थिति दर्शाई जाए और उस दोनों में दो नंबर कॉमन होगा, उस केस में कॉमन के अलावा जो एकमात्र बचा है सतह दोनों में, वही एक दूसरे के विपरीत में होगा, वही एक दूसरे के उल्टा में होगा। एक कॉमन वाला में क्लॉकवाइज, लेकिन जब दो नंबर कॉमन होगा तो कॉमन जो अनकॉमन नंबर होगा वही क्या होगा? एक दूसरे के विपरीत। लेकिन अगर इस क्वेश्चन में इस कॉमन वाले टर्म से पूछ दिया जाए, भाई एक चीज तो क्लियर हो गया कि एक के विपरीत में क्या होगा? तीन। अब इधर क्या बचा? छः और चार, छः और चार। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भाई छः और चार के विपरीत में कौन सा नंबर होगा, तो छः और चार के विपरीत में वह नंबर होगा जो हमें नहीं दिख रहा है। तो तीन और एक तो एक दूसरे के विपरीत में है, तो तीन और एक आ चुका है, छः चार आ चुका है, बचा क्या नंबर? दो और पाँच। इसका मतलब है कि छः और चार के विपरीत में यही दो और पाँच होगा, लेकिन एग्जैक्टली किसके विपरीत में कौन होगा यह हम नहीं बता सकते हैं। छः के विपरीत में दो भी हो सकता है और पाँच भी हो सकता है। उसी प्रकार से चार के विपरीत में दो भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है। दो के विपरीत में छः और चार में से कोई भी हो सकता है, पाँच के विपरीत में भी छः और चार में से कोई भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम एग्जैक्टली नहीं बता सकते हैं। एग्जैक्टली हम किसके बारे में बताएंगे? जो अनकॉमन होगा उसके बारे में ही बता सकते हैं कि किसके अपोजिट में कौन होगा। और यही चीज़ आपसे पूछा भी जाएगा, जब दो कॉमन होगा तो अनकॉमन वाले के बारे में ही आपसे पूछा जाएगा कि किसके सामने में कौन सा नंबर आएगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं आगे। यहाँ पे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। अभी आप देखे थे क्वेश्चन में दो फिगर था, यहाँ पे तीन फिगर है। एक ही पासे की तीन अलग अलग स्थितियां दर्शाई गई हैं। उस संख्या का चयन करें जो एक दर्शाने वाले फलक के विपरीत, एक के विपरीत कौन सा नंबर होगा यह बताना है। ठीक है, चलिए यहाँ पे फिगर कितना है? तीन। हम क्या करेंगे, किन्हीं दो फिगर से अपने क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे। तो फिगर एक और फिगर दो से देखिए कितना नंबर कॉमन है। देखिए तीन यहाँ भी है, तीन यहाँ भी है, दो यहाँ है, यहाँ पे नहीं है, एक यहाँ है, यहाँ पे नहीं है। कॉमन नंबर क्या है? तीन। तो कॉमन नंबर को क्या करना है? ऊपर नीचे लिखना है। ठीक है, कॉमन नंबर को क्या करना है? ऊपर नीचे। चलिए यहाँ भी तीन, यहाँ भी तीन। अब क्या करना है, इस कॉमन नंबर से सभी नंबर को क्लॉकवाइज में, तो तीन के बाद दो, दो के बाद एक, तीन के बाद क्या है? दो, और दो के बाद एक। जो काम आप इसके लिए किए हैं वही काम इसके लिए भी करिए। तीन के बाद चार, चार के बाद क्या है? पाँच। तो तीन के बाद चार, चार के बाद पाँच।
अब यहाँ से क्लियर हो गया किसके विपरीत में कौन सा नंबर, एक के विपरीत में पाँच, पाँच के विपरीत में एक। पूछा क्या गया था, एक के विपरीत में कौन सा नंबर होगा, आसानी से आप अपना आंसर निकाल सकते हैं पाँच। दो के विपरीत में चार, चार के विपरीत में दो और तीन के विपरीत में वह नंबर होगा जो हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो हमें यहाँ पे कौन सा नंबर नहीं दिख रहा है, दो एक पाँच चार सब है, छः नहीं दिख रहा है, इसका मतलब तीन के विपरीत में छः हो जाएगा। तो हमने आपसे कहा कि किन्हीं दो डाइस का उपयोग करके आप अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि आप पहला और दूसरा का ही उपयोग करिए, अगर आप पहला और तीसरा का उपयोग करिएगा फिर भी आंसर आपका आ जाएगा। देखिए पहला और तीसरा में देखिए तो कॉमन क्या है, पहला और तीसरा में कॉमन क्या है, एक तीन दो है, इधर दो पाँच छः है, दो कॉमन है, दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है। क्या करेंगे, कॉमन नंबर से सभी नंबर को क्लॉकवाइज में, तो दो एक तीन, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका दो, दो के बाद एक, एक के बाद तीन, वही चीज़ यहाँ पे दो के बाद पाँच, पाँच के बाद छः, दो के बाद क्या आएगा पाँच और पाँच के बाद क्या आएगा छः आ जाएगा। अब देखिए किसके विपरीत में कौन सा नंबर आ गया, यहाँ पे देखिए एक के अपोजिट में पाँच, तीन के अपोजिट में छः, दो के अपोजिट में वह नंबर होगा जो नहीं दिख रहा है, क्या नहीं दिख रहा है चार, तो दो के विपरीत में चार होगा। हमें क्या बताना है, एक के विपरीत, एक के विपरीत यहाँ से भी क्या आ गया, यहाँ से भी पाँच आ गया। तो हमें क्या करना है, किन्हीं दो पासे की स्थिति को लेकर के अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल लेना है। क्या हम इस दोनों के मदद से भी क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं? तो तीन चार पाँच, यहाँ पे क्या है पाँच छः दो है, तो इस दोनों में भी तो कॉमन है, इस दोनों में क्या कॉमन है पाँच, तो कॉमन नंबर से सभी नंबर को क्लॉकवाइज में, तो पाँच तीन चार ये तो लिखेंगे। वही चीज़ इसके साथ करिए, पाँच छः दो, पाँच छः दो, देखिए चार के सामने दो, तीन के सामने छः, पाँच के सामने वह नंबर होगा जो नहीं दिख रहा है एक, पाँच के सामने क्या है एक और एक के सामने पाँच। हमें बताना था एक के सामने कौन सा नंबर होगा, आसानी से हम लोग अपना आंसर निकाल सकते हैं, क्या होगा पाँच होगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। तो क्वेश्चन चाहे टू फिगर का हो, थ्री फिगर का हो, फोर फिगर का हो, कितने भी फिगर का हो, हमें क्या करना है, किन्हीं दो पासे को लेकर के अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल लेना है। और ज़्यादा प्रयास करना है ऐसे दो पासे की स्थिति को आप चुनिए जिसमें एक नंबर आपका कॉमन होगा, क्योंकि वहाँ से सभी आंसर आपको एग्जैक्टली मिल जाएगा। यहाँ देखिए कोई ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको पासा में नंबर ही मिले, नंबर के अलावा आपको यहाँ पे पॉइंट भी मिल सकता है, इसके अलावा सिंबल भी मिल सकता है, साथ में कलर का नाम भी लिखा हुआ मिल सकता है, तो अलग-अलग चीज़ मिलेगा, उससे कोई दिक्कत हमें नहीं है। यहाँ पे हमें इस क्वेश्चन में क्या बताना है, एफ दर्शाने वाले के विपरीत फलक पर क्या होगा, एफ के विपरीत में क्या होगा। ठीक है, अब गौर से देखिए हमें क्या बताना है, एफ के विपरीत में क्या होगा। तो क्या इस ऑप्शन को हम, इस क्वेश्चन को बाय ऑप्शन ट्राई कर सकते हैं? देखिए एफ के साथ में बी और ए दिख रहा है, तो हमारा आंसर न तो कभी बी हो सकता है और न ही कभी एस ए हो सकता है, क्योंकि एफ के साथ जो नंबर हमें दिख रहा है वह पक्का एफ के विपरीत में नहीं होगा, तो हमारा आंसर पक्का ए और बी नहीं होगा। तो ऑप्शन में अगर ए और बी है तो उसको हटा दीजिए। यहाँ भी एफ है, एफ के साथ क्या है बी और सी, तो क्या ऑप्शन में बी और सी है?
बी और सी, सी है बी नहीं है, तो सी भी हमारा आंसर नहीं हो सकता है। चलिए, तो बाकी क्या बचा, डी और ई बचा, तो इसी में से कोई हमारा आंसर हो जाएगा। अब एग्जैक्टली नहीं पता कर पा रहे हैं, तो आइए यहाँ से हम लोग देखते हैं। पहला और दूसरा की बात करें तो देखिए कॉमन क्या क्या है, बी और एफ यहाँ भी है, बी और एफ यहाँ भी है, तो यहाँ से केवल यह बता सकते हैं कि ए के अपोजिट में सी होगा। क्या बता सकते हैं, ए के अपोजिट में सी होगा। हमें क्या बताना है, एफ के अपोजिट में क्या होगा। तो पहला और दूसरा से अपने क्वेश्चन का आंसर हम नहीं निकाल पा रहे हैं। क्या हम पहला और तीसरा से अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं? ट्राई करिए जरा सा। ए एफ बी, यहाँ पे क्या है, ई बी सी है, तो बी कॉमन है, बी इसमें भी है और बी इसमें भी है, तो कॉमन वाला को क्या करना है, ऊपर नीचे लिखना है, और कॉमन यहाँ पे लेटर से सभी लेटर को क्लॉकवाइज में, तो बी के बाद ए, ए के बाद एफ। तो सबसे पहले अगर हम इस डाइस की बात करें तो बी के बाद ए और ए के बाद एफ आएगा। वही काम आपको इसके साथ करना है, बी के बाद सी और सी के बाद ई। तो बी के बाद क्या रहेगा, सी, और सी के बाद क्या रहेगा, ई। अब यहाँ पे जो भी लेटर दिख रहा है सभी एक दूसरे के अपोजिट में है। एफ के अपोजिट में ई, ई के अपोजिट में एफ, एफ ए का सी और सी का ए, और बी के अपोजिट में वह लेटर होगा जो हमें नहीं दिख रहा है यहाँ पे। तो ए से लेकर के एफ तक में ई तो दिख रहा है, क्या नहीं दिख रहा है देख लीजिए, हमें यहाँ पे डी नहीं दिख रहा है तो डी हो जाएगा। यहाँ पे ए से लेकर के एफ तक के लेटर का उपयोग किया है, यानी A B C D E F, तो हमें A C B E F सब दिख रहा है, क्या नहीं दिख रहा है, डी, यानी कि विपरीत बी के सामने क्या होगा आपका, डी होगा, और डी के सामने क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। हमें क्या बताना था, एफ के अपोजिट में, आंसर क्या करेंगे, एफ के अपोजिट में आपका ई हो जाएगा। तो अपने क्वेश्चन का आंसर हम लोग किससे निकाले, पहले और तीसरे फिगर से। पहला और दूसरा से क्यों नहीं निकाले, पहला और दूसरा से इसलिए निकाले क्योंकि बी एफ यहाँ भी है, बी एफ यहाँ भी है, दो कॉमन हो गया। तो एकमात्र जो अनकॉमन बचा है वही एक दूसरे का उल्टा होगा, मतलब ए के अपोजिट में सी और सी के अपोजिट में ए, ए इतना ही हम लोग बता सकते हैं किससे, पहला और दूसरा से, लेकिन हमें एफ के अपोजिट में चाहिए था। उसी प्रकार से अगर हम चले यहाँ पे दूसरा और तीसरा, तो क्या दूसरा और तीसरा से अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं? देख लीजिए बी सी यहाँ भी है, बी सी यहाँ भी है, दो नंबर कॉमन है, दो लेटर कॉमन है, तो यहाँ से भी आसानी से आप बता सकते हैं कि जो एक बचा वही एक दूसरे के अपोजिट में, तो एक एफ के अपोजिट में ई और ई के अपोजिट में एफ, यानी कि आप किन्हीं दो पासे का उपयोग करके अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, तो हम पहला और तीसरा से भी आंसर निकाल सकते हैं और दूसरा और तीसरा से भी अपना आंसर निकाल सकते हैं। वह फिगर को देख करके आप समझ पाओगे कि हमें किन दोनों का उपयोग करना है। यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है, बोला नीचे पासे की चार स्थितियां दी गई है। जब पासे के ऊपर में एक हो तो पेंदी में क्या होगा, यानी एक के विपरीत में कौन सा नंबर होगा यह बताना है। अच्छा देखिए एक इसमें है तो एक के विपरीत में चार और छः नहीं होगा, तो आप उन ऑप्शन को हटा दीजिए जिसमें चार और छः है, क्योंकि एक के साथ चार और छः दिख रहा है तो एक के विपरीत में तो नहीं होगा। एक के साथ चार और पाँच दिख रहा है तो एक के विपरीत में कभी भी पाँच और चार नहीं होगा।
एक के साथ तीन और छः दिख रहा है तो एक के विपरीत में कभी भी तीन और छः नहीं होगा। यही से हम लोग अपना आंसर निकाल लिए। यानी कि पासे की संख्या, पासे की स्थिति जितना ज़्यादा दिया जाएगा, क्वेश्चन हमारे लिए उतना सिंपल हो जाएगा। हमें यहाँ सोल्व करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ी, क्योंकि हम लोग देख के पता लगा लिए कि भाई एक के साथ चार और छः आया है, इसका मतलब पक्का एक के विपरीत में चार और छः नहीं होगा। एक के साथ चार और पाँच आया है, इसका मतलब पक्का है कि एक के विपरीत में चार और पाँच नहीं हो, नो, नहीं होगा। और एक के साथ तीन और छः आया है, मतलब एक के विपरीत में पक्का तीन और छः नहीं होगा। आप चाहे तो अपने क्वेश्चन का आंसर किन्हीं दो पासों का उपयोग करके बना सकते हैं। पहला और दूसरा में देखिए कुछ कॉमन है, तीन पाँच दो एक चार छः कॉमन नहीं है। पहला और तीसरा में देखिए क्या कॉमन है, एक चार पाँच तीन पाँच दो, पाँच कॉमन है। बस आसानी से आंसर निकाल सकते हैं इस दोनों में। कॉमन क्या है, पाँच, तो कॉमन से सभी नंबर को लिखिए क्लॉकवाइज में, तो पाँच दो तीन ये तो लिखेंगे पाँच दो तीन, वही चीज़ इसके साथ पाँच एक चार पाँच एक चार। चलिए किसके विपरीत में कौन नंबर है पता लग गया, लेकिन पाँच के विपरीत में कौन होगा, जो नंबर हमें यहाँ नहीं दिख रहा है, कौन नंबर है, छः। अब हमें क्या बताना है, एक ऊपर हो तो पेंदी में क्या होगा, यानी एक के विपरीत में क्या नंबर, तो एक के विपरीत में क्या हो जाएगा, दो। विकल्प सी जो है वो आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यह क्वेश्चन आपका ओपन डाइस का है। गौर से देखिएगा, ओपन डाइस के क्वेश्चन और आसान होते हैं। यहाँ पे पासे को खोल के दिया गया है, ठीक है, बोला है नीचे दी गई आकृति को घन बनाने बनाने के लिए मोड़ा जाए, मतलब इसको मोड़ करके अगर एक पासा बनाया जाए, उस केस में बताना है कि एक के विपरीत में कौन सा नंबर होगा। हमें क्या करना है, इन पासों को मोड़ के एक जो खुला पासा दे रखा है इसको मोड़ करके एक पासा बनाना है, एक लूडो बनाना है, और बनाने के बाद बताना है कि एक के विपरीत में कौन सा नंबर होगा। हम एक चीज़ आपको यहाँ पे बताना चाहेंगे कि एक के विपरीत में वह नंबर कभी भी नहीं होगा जो उसके साथ सटा हुआ है, चाहे तो सरफेस के साथ या फिर इसके सरफेस के साथ या फिर इसके कॉर्नर के साथ। जैसे देखिए दो के बारे में जरा सोचिए, दो के विपरीत में कभी भी चार नहीं होगा, छः नहीं होगा, तीन नहीं होगा और पाँच नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दो के साथ देख लीजिए पाँच भी सटा हुआ है, तीन भी सटा हुआ है, छः भी सटा हुआ है और चार भी सटा हुआ है। तो जो सटा हुआ नंबर होगा वह कभी भी विपरीत में नहीं आएगा, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, इसको मोड़ते हैं। तो जब इसको मोड़िएगा इस तरीके से तो चार बगल में आएगा, अपोजिट में नहीं आएगा। अपोजिट में कौन आएगा देख लीजिए, जब आप इसको मोड़िएगा तो छः बगल में जाएगा और एक इसके नीचे आएगा। फोल्ड करके देखिए, एक फोल्ड करिएगा तो छः जो है इस पोजीशन पे आएगा और एक जो है नीचे आएगा, मतलब दो के विपरीत में आ जाएगा। खैर आपको यहाँ पे उतना दिमाग नहीं लगाना है, आपको क्या करना है कि जो अल्टरनेट में नंबर आता है ना वही एक दूसरे के अपोजिट में होता है। अल्टरनेट वाला, अल्टरनेट मतलब एक छोड़कर। तो चार के अल्टर अल्टरनेट में देखिए तो कौन है, चार के अल्टरनेट में ऊपर से नीचे चले तो चार के अल्टरनेट में छः है, ठीक है। इस सरफेस के अल्टरनेट में इसको छोड़िए, यह वाला छः, इसका मतलब चार के अपोजिट में क्या हो जाएगा, चार के अपोजिट में आपका छः हो जाएगा।
उसी तरह से दो से अगर चलेंगे तो दो के अल्टरनेट में क्या है? एक, तो दो के अल्टरनेट में क्या हो जाएगा? एक। अब जो बचा है नंबर वह एक दूसरे के अपोजिट में हो जाएगा, तो पाँच और तीन यानी पाँच के अपोजिट में क्या होगा? तीन होगा। हमें क्या बताना है, एक के विपरीत क्या होगा? तो एक के विपरीत दो हो जाएगा। विकल्प सी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। कभी-कभी क्या करता है कि इस पासे को मोड़ के बोलेगा कि एक पासा बनाया गया, तो निम्नलिखित में से कौन सा पासा हमारा आंसर होगा? तो ध्यान रखिएगा वही पासा हमारा आंसर होगा जिसमें विपरीत नंबर साथ में नहीं दिख रहा होगा। चार के विपरीत में छः है, तो अगर किसी पासे में चार और छः दोनों दिख रहा होगा तो वह कभी भी इसको मोड़ के नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि इसको मोड़ के जो बनाया जाएगा उसमें चार और छः तो विपरीत में होना चाहिए, तो विपरीत नंबर तो कभी दिखना नहीं चाहिए साथ में। वह ऑप्शन कभी हमारा आंसर नहीं होगा जिसमें दो और एक साथ में दिखे, या इन चार छः सात दिखे, या दो एक साथ दिखे, या पाँच तीन साथ में दिखे, वह ऑप्शन कभी भी हमारा आंसर नहीं होगा। फिलहाल हमें इस क्वेश्चन में केवल यही पता लगाना था कि एक के विपरीत में क्या होगा, जो क्वेश्चन को देख करके हम लोग आसानी से बता सकते थे। आगे चलिए, आइए इस क्वेश्चन में यहाँ पे हमें क्या बोला गया है कि नीचे दी गई सीट को जब घन बनाने के लिए मोड़ा जाता है तो कौन सा अक्षर एन फलक के विपरीत होगा? एन के विपरीत। अच्छा, अल्टरनेट वाला एक दूसरे के अपोजिट, तो जेड के अपोजिट में क्या हो जाएगा? डब्लू, ठीक है। यहाँ पे देखिए बी के अपोजिट में क्या हो जाएगा? एच। अब जो बच गया वो अपोजिट में होगा, तो एन के अपोजिट में क्या आ गया? ई। विकल्प बी हमारा आंसर हो गया आसानी से। जब हम लोग चलेंगे लेफ्ट टू राइट तो इसके अल्टरनेट में यह वाला, तो यह दोनों एक दूसरे का अपोजिट। यहाँ से चलिए इसके अल्टरनेट में यह वाला, यह दोनों एक दूसरे के अपोजिट। अब बचा क्या? एन और ई, तो यह, यह भी एक दूसरे का अपोजिट होगा। आगे चलिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी अगर हम चलेंगे अल्टरनेट में तो देखिए इसके हैश के अल्टरनेट में क्या आएगा? डॉलर। इसका मतलब हैश के अपोजिट में क्या होगा? एंड हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम चले यहाँ पे, एक सेकेंड रुक जाइए, यह गलत हो गया, अल्टरनेट की बात हो रही है ना, अल्टरनेट की, तो डॉलर के अल्टरनेट में क्या आएगा? डॉलर एट द रेट, तो डॉलर के अल्टरनेट में आपका आ गया एट द रेट. उसी प्रकार से परसेंटेज के अल्टरनेट में एंड, तो परसेंटेज के अल्टरनेट में एंड है, यानी कि परसेंटेज और एंड एक दूसरे का अपोजिट हो जाएगा। बचा क्या? हैश और प्लस, इसका मतलब कि हैश के अपोजिट में क्या होगा? प्लस हो जाएगा, ठीक है। हमें क्या बताना है? ये दर्शाने वाले फलक के विपरीत फलक पर क्या होगा? एट द रेट, तो एट द रेट के डॉलर, आंसर क्या होगा? विकल्प बी। तो नंबर के जगह आपको कभी-कभी लेटर भी या सिंबल भी मिल सकता है, उससे कोई फर्क हमें नहीं पड़ता है। बस ध्यान रखना है कि हमें अपने क्वेश्चन का आंसर कैसे निकालना है। यहाँ पे देखिए क्या बोला है, दी गई सीट को एक घन घन का आकार देने के लिए मोड़ा जाता है। इसके एन अक्षर दर्शाने वाले फलक के विपरीत फलक पर कौन सा अक्षर होगा? एन के विपरीत, यहाँ से देख लीजिए पता चल रहा है, एन के विपरीत क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा, और जी के विपरीत क्या होगा? एल, और बी के विपरीत के। अल्टरनेट वाला एक दूसरे के उल्टा में होगा। यहाँ से चलेंगे तो जी के अल्टरनेट में एल है तो जी का अपोजिट एल हो जाएगा, ई के अल्टरनेट में एन है तो ई के, ई का अपोजिट एन हो जाएगा। हमें क्या बताना था? एन का अपोजिट ई हो जाएगा, विकल्प बी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है, एक पासे की तीन अलग अलग स्थितियां दर्शाई गई है, उस संख्या का चयन करिए जो छः दर्शाने वाले फलक के विपरीत। छः के विपरीत कौन सा नंबर होगा, आसानी से आप बता सकते हैं। क्या बताना है हमें, छः के विपरीत। तो देखिए छः के विपरीत क्या इस दोनों से बताना आसान है। देखिए चार और पाँच, चार और पाँच, दो दो नंबर कॉमन है। यहाँ पे क्या बचा छः, इधर क्या बचा दो, छः के विपरीत में क्या हो जाएगा दो। आसानी से देख लिए हम लोग, ठीक है। हम चाहे तो पहला दूसरा, पहला दूसरा में कॉमन क्या है, चार कॉमन है, तो यहाँ पे कॉमन नंबर से सभी नंबर को क्लॉकवाइज में लिख के भी अपना आंसर निकाल सकते हैं। लेकिन दूसरा और दूसरा और तीसरा से आसानी से हमें पता लग रहा है। कैसे पता लग रहा है, क्योंकि चार पाँच चार पाँच यहाँ भी है, यहाँ छः बचा, यहाँ दो बचा, छः के अपोजिट में पक्का क्या होगा, दो हो जाएगा। आगे चलिए अगला देखिए क्वेश्चन में कभी कभी इस प्रकार से भी आपको मिल जाएगा। नीचे दिए गए चित्र पासे पासे के मुखों की दो भिन्न दिशाओं को दिखाया गया है, चार के विपरीत। चलिए चार के विपरीत देखते हैं कॉमन क्या क्या है। यहाँ पे एक भी है और छः भी है, यहाँ भी एक और छः, एक और छः, दो कॉमन हो गया। यहाँ क्या बचा चार, इधर क्या बचा दो, चार के विपरीत क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा, विकल्प ए। यह चार है या छः है, एक है, छः है, एक है, दो है, तो छः और एक दोनों जगह है, तो छः और एक को काटिए, क्या बचा चार, चार के अपोजिट में क्या होगा दो। यही आपका इस क्वेश्चन का क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे आपको डाइस यानी कि पासा के उन सारे कॉन्सेप्ट को बताया गया जो एग्जाम ओरिएंटेड है, जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you, जय हिंद।